हेलो फ्रेंड्स, ये जो वैकेंसीज निकली है हिमाचल प्रदेश पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में निकली हुई है। लिखे कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के गवर्नमेंट की तरफ से notification आई। ये जो वैकेंसीज रहेंगी मल्टी टास्क वर्कर की वैकेंसीज है। Then यहाँ पे देखिए कौन कौन से डिपार्टमेंट यहाँ पे दे रखे हैं। मंडी टू में, सुंदरनगर में, गौर में, सिराज में, क्रॉस में, नरचौक में, इधर यहाँ पे जो है इनकी वैकेंसीज रहेगी मल्टी टास्क वर्कर लोक निर्माण की इन एच पी पी डब्ल्यू। और आपको जो अपना इन्होंने जो प्रिस्क्राइब एप्लीकेशन परफॉर्मा भरना है इसकी पोस्ट के लिए, या तो वो आप हिंदी में भर सकते हैं या फिर वो इंग्लिश में भर सकते हैं। और उसके साथ जो भी आपके रेलिवेंट सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट रहेंगे उनकी सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज जो है, जो भी आपका रेलिवेटेड उधर सेंड जो उधर जो है सेंड करनी है। एप्लीकेशन जो आपने सेंड करना है जो these execute engineer office में आपने जो है सेंड करना है। लास्ट डेट दे रखी है छः जून 2022 से पहले पहले आपने जो अपना एप्लीकेशन फॉर्म दिए हुए पते पे पहुंच जाना चाहिए। अगर इसके बाद आता है, लास्ट डेट के बाद आ रहा है या फिर वो ड्यू डेट के बाद आ रहा है या फिर उसमें आपने जो अपनी डिटेल्स है वो इनकम्प्लीट भरी है तो उसे सीधा लिखा है कि एंटरटेन नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके अलावा लिखा है कि आपका कहीं पे अगर इन्होंने एप्लीकेशन परफॉर्मा में कहीं पे इन्होंने दे रखा है, कोई मोबाइल नंबर का कॉलम दे रखा है, तो वहाँ पे अपना जो मोबाइल नंबर है जरूर मेंशन करना है। और इसके अलावा आपको कोई भी टी I D I यानी कोई भी ट्रैवल अलाउंसेस, डी अलाउंसेस नहीं दिया जाएगा अगर आपको स्केल टेस्ट या फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो नीचे यहाँ पे इन्होंने दे रखी है डिवीजन वाइज दे रखी है कौन कौन सी मतलब वैकेंसीज है मल्टीटास्कर की। फर्स्ट सर्कल HPPW मंडी में ये वैकेंसीज रहेंगी। Then यहाँ पे दे रखे कौन सा आगे उनका सब डिवीजन रहेगा। फर्स्ट इन दे रखी है मंडी सेकंड की टोटल जो है 57 वैकेंसीज है। आगे यहाँ पे इन्होंने उसके सब डिवीजन कह रहे हैं, सब डिवीजन के नेम दे रखी है जहाँ पे मल्टीटास्क के वर्कर की जो है वहाँ पे रिक्वायरमेंट किया जाएगा। Then यहाँ पे दे रखे कोटली में टोटल 20 है, मंडी मंडी फोर में टोटल 37 वैकेंसीज रहेगी। आगे इसके टू सब डिवीजन है। नेक्स्ट इन दे रखी है सुंदरनगर के टोटल जो है उसमें 84 वैकेंसीज है। आगे इन्होंने दे रखी है उसकी टोटल फोर सब डिवीजन रहेंगे। सुकैत में टोटल 29 है, दैर में टो, टोटल जो है 26 है, then नीरी में 25 है और कांगू में टोटल जो है फोर वैकेंसीज है। Then next इन दे रखे है गौर में टोटल जो है तिरासी वैकेंसीज हैं, इसमें से गौर में फिफ्टी रहेगी एंड धनाटू में रहेगी थर्टी थ्री वैकेंसीज। तो यहाँ पे इन्होंने टोटल इसके टू सब डिवीजन दे रखे हैं। सिराज में दे रखी है वन फिफ्टी वन वैकेंसीज है। Then यहाँ पे इसके इन्होंने सब डिवीजन दे रखे हैं कि यहाँ पे झंझली में सिक्सटी रहेगी, बक्सेड में फोर्टी फाइव रहेगी एंड छतरी में टोटल जो है फोर्टी सिक्स रहेगी। नेक्स्ट इन्होंने दे रखी है कारसोग में one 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 seven vacancies, Chirag में टोटल थर्टी फोर है, क्रॉक्स यहाँ पे दे रखे हैं कारसोग में टोटल सिक्सटी वैकेंसी रहेगी। Then यहाँ पे देख रहे हैं पांगा में टोटल जो है ट्वेंटी थ्री वैकेंसीज है। Then next इन दे रखे हैं नरचौक में टोटल सिक्सटी सेवन वैकेंसीज है। आगे इसके इन्होंने दो, दो सब डिवीजन दे रखे हैं। नेक्स्ट इन दे रखे हैं दलोट में टोटल नाइन्टी फाइव वैकेंसीज है।
आगे इसके भी टोटल जो है टू सब डिवीजन दे रखे हैं। टोटल जो वैकेंसीज इन्होंने दे रखी है सिक्स फिफ्टी फोर यानी छः सौ चौवन वैकेंसीज है। यहाँ पे इन्होंने इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात की कि कौन कौन जो कैंडिडेट है इसकी पोस्ट के लिए, मल्टी टास्क वर्कर की पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे। फर्स्ट इन्होंने दे रखे है कि वो इंडिया के सिटीजन हो यानी ऑल ओवर इंडिया के सिटीजन होने चाहिए। नेक्स्ट इन्होंने लिखा है कि बोनाफाइड हिमाचली हो, हिमाचली यानी उनके पास बोनाफाइड का सर्टिफिकेट होना चाहिए। देन उनकी जो साउंड माइंड है वो अच्छा होना चाहिए। उनका कोई भी फैमिली मेम्बर है, लिखा कैंडिडेट का कोई भी फैमिली मेम्बर किसी भी गवर्नमेंट में, पीएसयू या फिर बोर्ड जॉब में जो है किसी प्रकार की वो वर्किंग नहीं होना चाहिए, नेगेटिव किसी भी क्रिमिनल नेचर में वो इन्वॉल्व ना हो। इसके अलावा कोई भी मैनुअल वर्क को करने में परफेक्ट होना चाहिए, परफॉर्म करने में मेडिकली फिट होना चाहिए। इसका लिखा है कि वो जिस भी मतलब सब डिवीज़न या एच पी पी डब्ल्यू के डिवीज़न के लिए अप्लाई कर रहा है जहाँ पे है वो उसी विलेज का या फिर ग्राम पंचायत या फिर अर्बन लोकल का है वो जो है वहाँ का परमानेंट रेजिडेंट होना चाहिए नियर बाय का। यहाँ पे अब हम उसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उनकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो एट पास होनी चाहिए यानी मिडल पास होनी चाहिए किसी भी स्कूल गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज स्कूल से या इंस्टीट्यूट से विद इन हिमाचल, हिमाचल प्रदेश में सिचुएटेड हो। इसका लेके कि ये जो कंडीशन इन्होंने दे रखी है ये हिमाचली बोनाफाइड के लिए एप्लीकेबल नहीं होगी। इसके अलावा जो उसे हिमाचल प्रदेश के कस्टम्स, मैनर्स एंड डायलेक्ट्स है उसकी नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट उन्होंने एज क्राइटेरिया बताया कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उनकी जो एज है अठारह से लेके पैंतालीस साल के बीच में होनी चाहिए। एप्लीकेशन लिखे कि आपने कैसे सेंड करने के कि आप candidate will have to apply जो इसके लिए मतलब करना चाहते हैं, जो भी इसके साथ इन्होंने प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट इसके साथ अटैच किया हुआ है आपने वही भर के भेजना है। और इसके साथ साथ आपके जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट रहेंगे उनकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी भेजनी है। और जो भी आपका डिवीज़न है, जिस भी आप डिवीज़न के लिए अप्लाई कर रहे हैं वहाँ के एग्जीक्यूट जो भी कंसर्न एग्जीक्यूटिव इंजीनियर होगा वहाँ पे अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेजना है। Who will compile all the application, वो मतलब जो भी आपके एप्लीकेशन प्रिस्क्राइब पर फॉर्म आओगे लास्ट डेट से पहले पहले इसके ऑफिस में पहुँच जानी चाहिए। तो लिखे कि आपके जो डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाइड किए जाएंगे जब भी आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। जो भी कंसर्न एग्जीक्यूटिव इंजीनियर होगा, जो इन्होंने यहाँ पे लिखे कि आपके वो जहाँ पे आपने सेंड करनी है वो उनकी जो एक जो भी आपके डॉक्यूमेंट की कॉपीज होगा वो superintendent engineer first circle H P P W Mandi को जो है इन्फॉर्म मतलब भेजेगा। जब भी आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा तो आपके डॉक्यूमेंट की जो फोटोकॉपीज होगी वो एक उनको यहाँ पे फॉरवर्ड करेगा। कौन कौन से आपने जो डॉक्यूमेंट है अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सेंड करने हैं उनमें रहेगा एक तो आपका आधार कार्ड रहेगा आइडेंटिटी प्रूफ के लिए या फिर रेजिडेंट प्रूफ के लिए रह जाएगा। फर्स्ट उन्होंने लिखा है कि आपका एज प्रूफ का जो आपका एज प्रूफ का सर्टिफिकेट है लिखा है कि बर्थ सर्टिफिकेट है, या तो वो किसी म्यूनसिपल से या फिर पंचायत से या फिर मिडिल स्कूल सर्टिफिकेट होना चाहिए किसी रिकॉग्नाइज्ड स्कूल से जो आपने लास्ट अटेंड किया हुआ है, या फिर मैट्रिकुलेशन, अगर आपने मैट्रिकुलेशन किया है तो वो सर्टिफिकेट भी जो है एक वैलिड डॉक्यूमेंट ट्रीट किया जाएगा। तो यहाँ पे आपने देख लेने हैं कौन कौन से मतलब आपके एज प्रूफ के लिए आप कौन कौन से इनमें से डॉक्यूमेंट जो है चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट उन्होंने दे रखा है हिमाचली बोनाफाइड का सर्टिफिकेट होना चाहिए, या तो किसी एसडीओ से इश्यू हो या फिर तहसीलदार से या फिर नायब तहसीलदार से। इसके अलावा आपके पास एक सर्टिफिकेट होना चाहिए जिसमें लिखा होना चाहिए कि आपका कोई भी जो फैमिली मेम्बर है कैंडिडेट का, वो किसी भी गवर्नमेंट पीएससी या बोर्ड से रिकॉग्नाइज मतलब वर्किंग नहीं है, देन वो भी आपके किसी भी एसडीओ, तहसीलदार या नायब तहसीलदार से जो है इशू होना चाहिए। इसके अलावा आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर किसी आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं like S C, S T, O B C या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से, तो आपके पास उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये भी जो किसी भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से इशू होना चाहिए। इसके अलावा आपकी अकेडमिक क्वालिफिकेशन आ जाएगी जो भी आपने की हुई है। जैसे इन्होंने यहाँ पे एट्थ क्लास मांगी हुई है तो आपने उसका सर्टिफिकेट आपने उसके साथ अटैच करना है। इसके अलावा अगर आप बीपीएल कैटेगरी में आते हैं तो बीपीएल सर्टिफिकेट आपने अगर है तो वो अटैच करना है इसके साथ। तो ये सभी डॉक्यूमेंट रहेंगे, इसमें से जो जो से आपको लगता है कि हम इन कैटेगरी से हैं वही इसके साथ जो आपने सेंड करने हैं। नेक्स्ट लिखा है कि आपका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो कैसे होगा। लिखा है कि जो भी सिलेक्शन कमेटी है वो जो कैंडिडेट की मतलब सिलेक्शन करेगी प्योरली जो है उनकी मेरिट बेसिस पे रहेगी। चेयरमैन जो भी है सेक्रेटरी कमेटी का चेयरमैन या फिर मेंबर सेक्रेटरी है वो सिलेक्शन प्रोसेस का जो है पूरा का पूरा रिकॉर्ड रखेगा। यहाँ पे उन्होंने बता रखा है कौन कौन सी आपकी सिलेक्शन कमेटी रहेगी। जैसे यहाँ पे लिखा है कि सिलेक्शन कमेटी जज करेगी, उसकी सिलेक्शन कमेटी में कौन कौन से मेंबर होंगे। फर्स्ट आपका रहेगा जो भी आपकी कंसर्न डिवीजन का एग्जीक्यूटिव इंजीनियर रहेगा। देन नेक्स्ट लिखा है कि जो भी आपका डिवीजन का कंसर्न असिस्टेंट इंजीनियर रहेगा। इसके अलावा लिखा है कि एग्जीक्यूटिव इंजीनियर सुपरिटेंडेंट ग्रेड टू का रहेगा। यहाँ पे member secretary, member and chairman, इन तीनों की जो एक सिलेक्शन कमेटी रहेगी जो आपको जो है वहाँ पे सिलेक्ट करेगी कि आपके मेरिट लिस्ट नीचे बताया कि आपकी कैसे रहेगी। लिखा है कि selection will be purely on based to particular sub division, आप कौन सा sub division division circle choose करें उसके बाद बेसिस पे रहेगी। देन लिखे कि सिलेक्शन कमेटी आपको जो है मार्क्स सिलेक्शन प्रोसेस जो है मार्क्स आपको अवॉर्डेड किए जाएंगे आउट ऑफ टेन मार्क्स में से किए जाएंगे। यहाँ पे दे रखे वो टेन का क्राइटेरिया क्या रहेगा। फर्स्ट आपका लिखे कि जो आपकी अकेडमिक मार्क्स हैं उसके बेसिस पर रहेंगे। उसने लिखे कि मैक्सिमम आपको फाइव मार्क्स दिए जाएंगे। यहाँ पे उसका दिया हुआ है कि अगर आपने फिफ्टी परसेंट मार्क्स लिए हुए हैं मिडिल क्लास एग्जामिनेशन में तो आपको जो है टू पॉइंट फाइव मार्क्स दिए जाएंगे। यहाँ पे उसका फॉर्मूला दिया हुआ है। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एस सी, एस टी या ओबीसी से, और आप इसके सर्टिफिकेट को वहाँ पे जब भी बुलाया जाएगा तो प्रोडक्ट कर पाते और आपने जो है सबमिट भी की हुई है इसकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी, तो ही आपको एक मार्क्स दिया जाएगा। अगर आप बीपीएल या फिर बिलो पॉवर्टी लेवल फैमिली से या फिर ईडब्ल्यू इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं और आपने इसका सर्टिफिकेट की जो है सेल्फ अटेस्टेड कॉपी इसके साथ सेंड की और इसके अलावा जब भी आपको बुलाया जाए तो इसके साथ है तो आपको उसके मैक्सिमम टू मार्क्स दिए जाएंगे। देन देखिए फिजिकल टेस्ट के आपको टोटल टू मार्क्स दिए जाएंगे। तो यहाँ पे टोटल जो है टेन मार्क्स का यहाँ पे ये पूरे का पूरा हो गया कि आपको कैसे कैसे दिए जाएंगे। देन लिखा है कि जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे, जो इन्होंने यहाँ पे पूरा प्रोसेस बताया उसके बेसिस पे जो है फाइनल सिलेक्शन होगी। देन यहाँ पे लीव जो है कि क्या क्या दी जाएगी। लिखे कि जो भी मल्टीटास्क वर्कर के लिए मतलब वहाँ पे रिक्वायरमेंट होगा उसके वन मंथ की जब वो अपनी कॉन्टिन्यूस सर्विस दे देगा तो उसे जो है वन कैजुअल लीव अलाउ की जाएगी। मतलब स्टार्टिंग में नहीं, अपना जब भी उन्हें मल्टीटास्क वर्कर के लिए मतलब रिक्वायरमेंट कर दिया गया, उसके वन मंथ की कॉन्टिन्यूस सर्विस उसने दे दी है, उसके बाद उसे वन कैजुअल लीव की जाएगी। यानी लिखा है कि टोटल उसे जो है कैजुअल लीव जो दी जाएंगी मल्टीटास्क वर्कर को बारह से ज़्यादा नहीं दी जाएंगी, बारह एक साल में दी जाएंगी। इसका लिखे कि उसे फाइव डेज़ की जो है इलनेस वाली लीव भी दी जाएंगी। Then लिखे कि बाय अगर वो किसी मेडिकल रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर के द्वारा अपना जो सर्टिफिकेट है वहाँ पे प्रोवाइड कर पा दे करवा पाता है तो ही। तो लिखे कि नो, इसके अलावा कोई भी अदर काइंड की लीव जो है मेडिकल उसको मल्टीटास्क वर्कर को नहीं दी जाएगी। Then यहाँ पे लिखे कि अगर कैंडिडेट है एक वीक, मतलब यहाँ पे लिखे कि एक वीक से ज़्यादा कॉन्टिन्यूस एब्सेंस रह रहा है तो जो भी मतलब बिना किसी उसके जो है उसे अपनी उसकी सर्विस से मल्टीटास्क वर्कर की सर्विस से जो है टर्मिनेट किया जा सकता है। ये यहाँ पे इन्होंने बता रखे हैं। तो आपने यहाँ से चेक कर लेना कि आपको कितनी लीव्स दी जाएंगी। अगर आप वहाँ पे कॉन्टिन्यूस वन वीक तक एबसेंट रहते हैं बिना बिना किसी मतलब इन्फॉर्मेशन के, तो वहाँ पे लिखे कि बिना विदाउट एनी अप्रूवल ऑफ आपको आपकी सर्विस से जो है टर्मिनेट किया जा सकता है। Then लिखे कि अगर जो भी कैंडिडेट है उसे मल्टीटास्क वर्कर के लिए अपॉइंट किया जा रहा है तो उसके पास कोई भी राइट नहीं है, मतलब उसके पास कोई भी अधिकार नहीं है कि वो स्टेट गवर्नमेंट के वहाँ पे रेगुलर एम्प्लॉय के लिए मतलब वहाँ पे क्लेम कर सके। Then यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन दे रखी है आपकी सर्विस की क्या रहेंगी जिस भी आपको नियुक्त किया जाएगा। लिखे कि जो सिलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उनको जो है फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है मंथली पे किया जाएगा। अगर उनकी जो परफॉर्मेंस है वो अनसेटिस्फैक्टरी है तो वो उसके अपॉइंट उन्हें टर्मिनेट भी किया जा सकता है। Then यहाँ पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दे रखी हैं क्या क्या उनकी रहेंगी, एनी अदर ड्यूटी जो भी उनकी जूनियर इंजीनियर या फिर ऑफिशियल कंसर्न के द्वारा असाइन की जाएंगी। All works related to construction या रोड की मेंटेनेंस एंड बिल्डिंग के मेंटेनेंस से रिलेटेड। इसका लिखा है कि मिसलेनी अनस्किल्ड जॉब जैसे कि अर्थवर्क या फिर मटेरियल को कैरी करना, then assistant to artisan, technical staff, इनके रिलेटेड जो वर्क है उन्हें ये सब कुछ दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपने देख लेना है कि टोटल जो है छः सौ चौवन वैकेंसीज हैं यहाँ पे इन्होंने दे रखे हैं, कौन से डिवीज़न में रहेगी। आगे इन्होंने इसके सब डिवीज़न दे रखे हैं जहाँ पे कैंडिडेट मतलब नियुक्त किया जाएगा। लास्ट डेट दे रखी है छः जून दो हज़ार बाईस से पहले पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है पहुंच जाना चाहिए।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी Official website पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए।